नमस्कार मित्रो अपने फेस्बुक को हैक होने से कैसे हम बचाए इसी की जानकारी आज मैं इस वीडियो के माध्यम से देना चाहता हूँ मेरे मित्र है राजिंदर परसाथ उनका फ्रेंड रिक्वेस्ट मेरे पास आया एक्सेप्ट कर लिए हलाकि वो पहले से मेरे फ्रेंड थे एक्सेप्ट करने बाद आधा घंटा बाद मैसेंजर में मैसेज आता है कहां हूँ भाई हम बोले घर पर हैं तो कुछ मदद का पर जाएंगे यहां पर हम लोग अपने प्रोफाइल पर यहां से भी यह फिरी तीन लाइन को क्लिक करके भी जा सकते हैं यहां पर इसको क्लिक करेंगे यहां तीन डॉड जो आप देख रहे हैं इसको क्लिक करेंगे लॉक प्रोफाइल को क्लिक करेंगे इसके बाद यहां लॉक योर प्रोफाईल को क्लिक करेंगे और ok पर क्लिक करेंगे। यू लॉक्ट यूर प्रोफाइल प्रोफाइल तो लॉक हो गया लेकिन Facebook को हम लोग कैसे सिक्यूर करेंगे इसके लिए हम लोग आगे बढ़ते हैं तीन डाट को क्लिक करेंगे यहां पर आएंगे थोगा सेटिंग, सेटिंग और प्राइवेसी पर जाएंगे, यहां फिर सेटिंग पर जाएंगे, यहां हम लोग देख रहे हैं सीकुरिटी और लॉगिंग पर जाएंगे, यहां यूज टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन पर जा फिर text message के थुरू तो हम लोग सबसे पहले text message को सीखते तो इसके लिए इसको text message को छूदेंगे और continue पर click करेंगे number अपना देख लेंगे मेरा mobile number वही है continue पर click करेंगे यहाँ पर OTP आएगा OTP डालेंगे और continue पर click कर देंगे done पर click कर देंगे इस तरह यहाँ जो ताला छप गया इसका मलब है मेरा facebook account को secure कर दिया गया है अब हम लोग सिखेंगे app के थुरू अब के थुरू लॉग करने के लिए हम लोग use two factor authentication पर जाएंगे इसके बाब authentication अब पर click करेंगे इस do app के थुरू यह मलब secure किया जाता है तो इसका link मैं description में दे दूँँगा वहाँ से आप load कर सकते हैं यहाँ पर जो आप यह देख रहे हैं code इसको हम लोग copy कर लेंगे एक बाद छुएंगे तो यहाँ copy लिखा जाएगा और copy लिखाने के बाद हम लोग continue पर click कर देंगे यहाँ छे डिजिट का code डालना है तो हम लोग do app पर जाएंगे इस code को वहाँ लिखेंगे पचास चाटिस बारा continue कर देंगे और इस तरह done पर click कर देंगे यहाँ लोग देख रहे हैं ताला लग गया है इसका मलब app के थूरू भी मेरा secure हो गया है अब जब भी आप कोई नया web पर या किसी के दूसरे के laptop में mobile पर कर अपना facebook आप खोलिएगा तो आपको इस app के माध्यम से या test के माध्यम से पहले आपको वो password डालना होगा तभी आपका खुलेगा मलब आप पूरी तरह से secure रहिएगा और आपका profile कोई hack नहीं कर सकता है धन्यवाद